नमस्कार दोस्तों, और इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं राजस्थान सेवा नियम अध्याय 13 के लिए संपूर्ण अध्याय 13 को याद करने के लिए 100 ट्रिक्स, जिससे हम क्रमवाई किसी मतलब सारे नियमों को हम क्रमवाई याद कर सकते हैं। तो दोस्तों इस अध्याय में आपके विदेशिक सेवा से संबंधित नियम है, नियम 141 से नियम 157 तक है। तो हम आते हैं टाइम वेस्ट किए बिना नियम 141 से और 145 तक की ट्रिक पे आते हैं, ठीक है। तो 141 से 45 तक की, 145 तक की ट्रिक है वो एक साथ है। इन सभी लाइनों को आपको एक साथ याद करनी है। कैसे याद करनी है कि वैदेशिक सेवा में भेजने के लिए 141 कर्मचारियों की सहमति ली, तो उन्होंने उसके बदले स्थानांतरण की शर्त तथा स्थानांतरण के नियम बताए और कहा हमें बराबर वेतन, बराबर प्रतिनियुक्ति और 145 दिन का अवकाश एवं पेंशन अंशदान चाहिए। तो दोस्तों आपको इसी प्रकार से पूरी लाइनों को एक बार याद करना है। आप एक दो बार इनको वापस रिटर्न में याद करोगे तो आपको याद हो जाएगी, ठीक है। तो अब वैदेशिक सेवा में भेजने के लिए 141 कर्मचारियों की सहमति ली, तो उन्होंने उसके बदले स्थानांतरण की शर्त तथा स्थानांतरण के नियम बताए और कहा हमें बराबर वेतन, बराबर प्रतिनियुक्ति और 145 दिन का अवकाश एवं पेंशन अंशदान चाहिए। तो जो भी ब्रैकेट में है वो आपकी ट्रिक है, आपको बस उसी चीज़ को पकड़ना है। 141 और कर्मचारियों की सहमति, मतलब नियम नंबर 141 में वैदेशिक सेवा के लिए कर्मचारी की सहमति ये होती है। फिर नियम 142 में क्या आती है, स्थानांतरण की शर्तें आती है। फिर नियम 143 में स्थानांतरण के नियम आते हैं। स्थानांतरण के नियम मतलब वेतन भत्ते पदोन्नति वाले, ठीक है। नियम 144 में आपके हमें बराबर वेतन, ठीक है, तो बराबर वेतन का मतलब बराबर से संबंधित चार चार आ रहे हैं ना, दो बराबर अंक आ रहे हैं, इसलिए इसको याद करने की ट्रिक है। और वेतन मतलब वेतन से संबंधित है। वैदेशिक सेवा में पर वेतन के लिए वेतन की शर्तें किसमें आपके 144 में, और 144 ए में बराबर प्रतिनियुक्ति, ठीक है, मतलब 144 ए बराबर का मतलब 144 ए और प्रतिनियुक्ति तो है ही, ठीक है। तो विदेशी सेवा में प्रतिनियुक्ति की शर्तें किसमें, 144 ए में। और 145 में 145 दिन का अवकाश मतलब 145वें नियम में क्या है आपके, अवकाश एवं पेंशन अंशदान से संबंधित है। तो दोस्तों 5G Track Solution को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे और हमने आपको 10 चैप्टर 10, चैप्टर 2, चैप्टर 3 सबकी ट्रिक बता दी है। और हम आते हैं नेक्स्ट ट्रिक पर। अब ये आपकी नेक्स्ट ट्रिक होएगी आपकी 146 से और 149 तक। नेक्स्ट ट्रिक कौन सी होगी आपके लिए, 146 से एक तो आते हैं हम नेक्स्ट ट्रिक पे। नेक्स्ट ट्रिक अपनी हो गई, ये होगी नियम 146 से 147, 148, 149। तो इनको एक साथ में वही एक साथ याद करनी है पूरी लाइनों को। जब भाई पहली ट्रिक थी अपने क्या थी, वैदेशिक सेवा में भेजने के लिए 141 कर्मचारियों की सहमति ली, तो उन्होंने स्थानांतरण की शर्त तथा स्थानांतरण के नियम बताए और कहा बराबर वेतन बराबर प्रतिनियुक्ति और 145 दिन का अवकाश एवं पेंशन अंशदान चाहिए। ठीक है, अब ये चाहिए, ये तो उन्होंने ये नियम बता दिए। ठीक है, अब लेकिन उनको अंशदान कैसा चाहिए ये बताया 146 से एक सौ उनचास नियम के ट्रिक में। ठीक है, तो अंशदान हमें फिक्स रेट पर कैलकुलेशन करके 148% छूट देकर एक सौ उनचास परसेंट ब्याज दे। तो आपको 146 से एक सौ उनचास तक ऐसे याद कर सकते हैं। कैसे कि अंशदान हमें फिक्स रेट पर कैलकुलेशन करके 148% छूट देकर एक सौ उनचास परसेंट ब्याज दे। कैसे, एक बार फिर बता देता हूँ। अंशदान हमें फिक्स रेट पर कैलकुलेशन करके 148% छूट देकर एक सौ उनचास परसेंट ब्याज दे। अब नियम 146 में क्या है, नियम 146 में आपके अंशदान की दर है, तो फिक्स मतलब 6 यानी कि 146 और रेट यानी दर। ठीक है, तो 146 का मतलब अंशदान की दर। और नियम 147 में अंशदान की गणना मतलब कैलकुलेशन, कैलकुलेशन मतलब लेसन आ रहा है मतलब 7, तो 147, समझ गए। ऐसे ही नियम 148, एक तो 148% की छूट देना, तो नियम 148 है अंशदान पर छूट देना। ठीक है, फिर नियम एक सौ उनचास है आपके ब्याज से संबंधित, अंशदान के बकाया ब्याज से संबंधित कौन सा है नियम एक सौ उनचास। तो नियम एक सौ उनचास किससे संबंधित है, अंशदान के बकाया ब्याज यानी एक सौ उनचास परसेंट का ब्याज दे। तो आपको याद हो गई होगी, अंशदान हमें फिक्स रेट पर कैलकुलेशन करके 148% छूट देकर एक सौ उनचास परसेंट ब्याज दे। तो इसी प्रकार आपको 146 से एक सौ उनचास याद करनी है, जैसे अपन ने एक सौ इकतालीस से एक सौ सत, एक सौ इकतालीस से आपने एक सौ इकतालीस से एक सौ पैंतालीस तक याद किया है। ठीक है, तो आपने अगर वीडियो अभी, अभी तक लाइक नहीं की हो तो वीडियो को लाइक कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम जल्द ही आपके लिए अध्याय नेक्स्ट अध्याय लेके आएंगे विद ट्रिक के साथ। तो आते हैं हम फिर नेक्स्ट नेक्स्ट अपने ट्रिक पर। इसमें आपको चार ट्रिक बताई है मैंने, चारों को एक स्टोरी की तरह है, शानदार तरीके से याद हो जाती है। नेक्स्ट है अपने नियम 150 से और नियम एक सौ चौवन तक, नियम 150 से और नियम एक सौ चौवन तक एक साथ याद करनी है आपको। कैसे, वहीं फिर एक साथ आपको याद करनी है पूरी लाइनों को, याद नहीं करनी, ये ऑटोमेटिक याद हो जाती है क्योंकि एक शानदार स्टोरी की तरह है ये। ठीक है, लेकिन तुम कभी अंशदान मत रोकना, अब उन्होंने वो अपनी ट्रिक पहले क्या थी, एक सौ छियालीस एक सौ उनचास तक अपनी ट्रिक थी, वही शर्त चल रही थी कि अंशदान मुझे फिक्स रेट पर कैलकुलेशन गणना करके 148% छूट देकर 149% का ब्याज दे। तो ये उनके नियम और शर्त थी। तो अब वो कह रहा है, अब मतलब कंपनी उनसे कह रही है कि ठीक है लेकिन तुम कभी अंशदान मत रोकना, हमें पेंशन पर स्वीकृति देते हैं। हम क्या करते हैं, हम पेंशन पर तो स्वीकृति देते हैं। फिर वे बोले नहीं, हमें तो अवकाश की स्वीकृति और पदोन्नति एवं वेतन भी चाहिए। अब मतलब कंपनी सिर्फ पेंशन के लिए स्वीकृति देती है, लेकिन फिर वो बोले कि हमें तो अवकाश की स्वीकृति और पदोन्नति एवं वेतन भी चाहिए। तो आपको 150 से 154 तक ये शानदार ट्रिक से याद हो जाएंगे। आप एक बार नहीं तो आप इनको लिखकर याद कर सकते हैं दोस्तों, शानदार ट्रिक है, बिल्कुल एक बार में कंठस्थ याद हो जाएंगे। तो कैसे, ठीक है लेकिन तुम कभी अंशदान रोकना मत, हम पेंशन पर स्वीकृति देते हैं, तो रोकना मत, रोकना मत में आप जीरो, जीरो का मतलब रोकना, ठीक है। तो आप इसको अंशदान मत रोकना को डायरेक्ट डेढ़ सौ से याद, जीरो से याद कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम पेंशन पर स्वीकृति देते हैं, मतलब एक सौ इक्यावनवें नियम में आपके किससे संबंधित है, या आपके वैदेशिक नियोजक से पेंशन या ग्रेजुटी की स्वीकार करने की स्वीकृति किससे, एक सौ इक्यावन में। डेढ़ सौ में आपके वैदेशिक सेवाओं में अंशदान कर्मचारी द्वारा नहीं रोका जा सकता, ये नियम है। एक सौ बावन वैदेशिक सेवा में अवकाश, वैदेशिक सेवा में अवकाश आपके किससे संबंधित है, एक, एक सौ बावन में। और नियम एक सौ तिरपन में आपके भारत से बाहर विदेशिक सेवा में अवकाश की स्वीकृति, ठीक है। एक सौ बावन तिरपन अवकाश से संबंधित है, लेकिन अवकाश वैदेशिक सेवा में अवकाश एक सौ बावन, भारत से बाहर वैदेशिक सेवा में अवकाश की स्वीकृति किससे आएगी आपके एक सौ तिरपन में। ऐसे एक सौ चौवन में राज्य के सेवा में पदोन्नति पर वैदेशिक सेवा के कर्मचारी के वेतन का नियमन किसमें है आपके, तो पदोन्नति और वेतन का एक सौ चौवन में। इसी प्रकार अपनी नेक्स्ट ट्रिक आती है एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन, एक सौ सत्तावन वाली, ठीक है। तो एक सौ पचपन से एक सौ छप्पन और एक सौ सत्तावन तीनों ट्रिक एक साथ आपको याद, शानदार ट्रिक है, एक नंबर, बिल्कुल आप यूं ही याद हो जाओगे एक बार पढ़ोगे जिसमें। अब आपको पता है उन्होंने आप उनके नियम सारे शर्त बता दी, ठीक है, सारी शर्त उन्होंने मान ली कंपनी ने। अब कंपनी क्या कह रही है उनसे एक बार फिर से, कंपनी कह रही है कि चलो मान लिया, चलो मान ली तुम्हारी बात, लेकिन पंद्रह पाँच को तुम लौटोगे, समझ गए, पंद्रह पाँच मतलब एक सौ पचपन, कि पंद्रह पाँच, पंद्रह पाँचवा महीना और पंद्रह तारीख, समझ गए। तो पंद्रह पाँच को तुम लौटोगे और पंद्रह छः को हम सारी शर्तें बंद कर देंगे, जो तुमने अब तक जितनी भी शर्त लगाई है वो हम सारी शर्तें तुम्हारी बंद कर देंगे और पंद्रह सात से हम वसूली करेंगे, समझ गए। पंद्रह सात से क्या करेंगे हम, वसूली। तो आपको शानदार ट्रिक है पंद्रह पाँच, पंद्रह छः और पंद्रह सात। तो पंद्रह पाँच को तुम लौटोगे, पंद्रह छः को हम सारी शर्तें बंद कर देंगे और पंद्रह सात से हम वसूली करेंगे, ठीक है। अब एक सौ पचपन में क्या है, एक सौ पचपन में वैदेशिक सेवा से लौटने की तारीख किसमें है आपके? 155 में। वैदेशिक सेवा से लौटने की तारीख किसमें है? 155 में। फिर 156 में क्या है आपके? वैदेशिक नियोजक वेतन एवं पेंशन अंशदान का भुगतान करना बंद कर देगा जब वह लौटा हुआ माना जाएगा। समझ गए? तो बंद कर देगा, क्या बंद कर देगा? वेतन एवं पेंशन बंद कर देंगे। तो 156 में क्या है? वेतन एवं पेंशन अंशदान को बंद कर देंगे। और एक सौ सत्तावन में आपके नियमित संस्थापन के मामले में सरकार को भुगतान हेतु अंशदान की वसूली किससे संबंधित है आपके? तो भुगतान की वसूली किस, भुगतान हेतु अंशदान की वसूली किससे होंगी? एक सौ सत्तावनवें नियम से। तो हम याद कर लेना, पंद्रह पाँच को तुम लौटोगे, पंद्रह छः को हम सारी शर्तें बंद कर देंगे और पंद्रह सात से हम वसूली करेंगे। तो आपके एक सौ पचपनवा नम, एक सौ पचपन, एक सौ पचपनवा नियम लौटने की तारीख, एक सौ छप्पनवा नियम वैदेशिक नियोजन वेतन एवं पेंशन अंशदान का भुगतान करना बंद कर देना, एक सौ सत्तावनवा नियमित संस्थापन के मामले में सरकार को भुगतान हेतु अंशदान की वसूली करना। ठीक है, तो दोस्तों 5G Track Solution को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो और आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्द ही हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। इसी प्रकार आपके लिए GF_And_AR की भी वीडियो आपको मिलेगी और राजस्थान पुलिस के सारे पेपर भी आपको जल्द ही यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। और आपके लिए सभी प्रीवियस ईयर के ऑफिशियल पेपर सॉल्यूशन के साथ प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, आप उनको देख सकते हैं दोस्तों और आप सफल हो सकते हैं। धन्यवाद।